नमस्कार आदाब, मैं हूं सानिया खान, आप देख रहे हैं Prahar Times. All India corona lockdown के बीच पीएम NarendraModi की 5 अप्रैल यानी रविवार की रात 9 बजे 9 मिनट के लिए लाइट ऑफ करके दिया, मोमबत्ती, टॉर्च या मोबाइल का फ्लैश लाइट जलाने की अपील पर केंद्र सरकार के पावर मिनिस्टर आर के सिंह और उनकी मिनिस्ट्री अलर्ट मोड पर आ गई है। वजह तकनीकी है और वो ये कि पावर लोड अचानक घटने से ब्लैकआउट हो सकता है, यानी बिजली ग्रिड की भी बत्ती गुल हो सकती है। देश भर में पावर प्लांट से, पावर हाउस से घर घर बिजली पहुंचाने की जो तकनीकी व्यवस्था है उसे ग्रिड कहते हैं। और ये ग्रिड सिर्फ लोड बढ़ने से ही नहीं, लोड के अचानक घटने से भी खराब हो सकती है। कोरोना लॉकडाउन के कारण दफ्तर और फैक्ट्री वगैरह बंद होने की वजह से देश में पहले से ही बिजली की डिमांड में 25 से 30 फीसदी की कमी रिकॉर्ड की गई है। आप सुनिए कि इस मामले को लेकर नितिन राउत, जो कि महाराष्ट्र के ऊर्जा मंत्री हैं, उनका क्या कहना है।
आज अंधेरे में लोगों को अंधेरे में दिया दिखाने की बात कर रहे हैं, तो मैं जो जुगनू चमकता है अंधेरे में, वो जुगनू दिखाने जैसी बात है। ये बात देश के पंतप्रधान को बिल्कुल ही शोभा नहीं देती। यह मुझे लगता है अत्यंत निराशा हुई है आपकी इस बात से कि आप अंधेरे में आ, दिए, अंधेरा करो, दिए जलाने की बात करो। आप शायद समझ नहीं पा रहे। अगर बिजली बंद किए लोगों ने और बिजली जो ग्रिड से आती है वो लाखों करोड़ों लोगों ने बिजली आग बंद कर दी, ग्रिड अगर फेल हो गया तो हमारी इमरजेंसी सर्विसेज फेल हो जाएगी। और इमरजेंसी फेल हो सर्विसेज अगर फेल हो जाती है, ऐसे में कितने लोगों का नुकसान हो जाएगा। जो लोग अपने बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में लिफ्ट में अटक जाएंगे वो तो वैसे ही मर जाएंगे, उनके बारे में आपको चिंता नहीं है। मैं तो देश की जनता के साथ महाराष्ट्र का ऊर्जा मंत्री इस नाते से अपील करूंगा कि 5 अप्रैल को कोई भी अपने घर के दिए बंद ना करे। और उनको अगर सही में अगर समझ होगी और कोरोना जो विषाणु हमारे यहाँ घूम रहे हैं उससे अगर मुकाबला करना होगा, युद्ध करना होगा, तो आप सरकार ने ही खुद बताए हुए नियमों का पालन करे, डिस्टेंस मेंटेन करे और दिया जलाना है तो इलेक्ट्रिक का बल्ब बंद कर, करने से नहीं तो दिया दिखा दीजिए, मुझे कोई हरकत नहीं है। देश का, एक प्रदेश का सम्माननीय ऊर्जा मंत्री होने के नाते मैं जो धोखा आने वाला है वो धोखे से आपको अवगत करा रहा हूं। बिजली अगर कल फेल हो गई और उससे देश के ऊपर कोई संकट अगर आ गया तो उसकी पूरी जिम्मेदारी देश के पंतप्रधान के सिर पर रहेगी, किसी और के सिर पर नहीं रहेगी।
पीएम की अपील से जैसे ही ये साफ हुआ कि 5 अप्रैल की रात अचानक से देश में पावर लोड कम होने पर बिजली ग्रिड को संभालना होगा। पावर मिनिस्ट्री एक्शन मोड में है ताकि कहीं भी ब्लैकआउट की स्थिति ना पैदा हो। इसी के साथ Prahar Times की सभी खबरें देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।